तो हेलो बच्चों, नमस्कार। साल 2023 का सबसे बेहतरीन वीडियो आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ। इस वीडियो को देखने के बाद मैं आपसे यह भी नहीं कहूँगी अभी कि इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और यह भी नहीं कहूँगी कि इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, ठीक है। जब आपको यह वीडियो देखने के बाद आपको ऐसा लगे कि हाँ सच में यह वीडियो कुछ ऐसा था जिससे हमने बहुत कुछ सीखा है, जो 2023 board के लिए हमें पूरी मदद करेगा 95 90 क्रॉस करने में, फिर आप इस वीडियो को लाइक करिएगा और दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा। अगर आपको मदद मिले तो उनकी भी मदद कर दीजिएगा, ठीक है। अभी मैं आपसे ऐसा कुछ नहीं कहूँगी क्योंकि यह वीडियो इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है 2023 के बच्चों के लिए। हर वीडियो, हर महत्वपूर्ण क्वेश्चन देखते हैं, तो इस सबको देखते हुए मैंने यह जो है इस साल में मैंने विचार किया कि ऐसा कुछ बच्चों को दे ताकि बच्चे भटके भी नहीं और उनका एक ही वीडियो में पूरा कंप्लीट हिंदी का कंप्लीट कोर्स हो जाए। और इस वीडियो को आप लोग देखने के बाद अगर आप लोगों के काम का होगा, आप लोग कमेंट करोगे कि हाँ सच में यह वीडियो हमारे काम का था और हमने बहुत सारे बच्चों को इस वीडियो को शेयर किया है, तो कमेंट करोगे तो हर सब्जेक्ट का, आपके विज्ञान का, मैथ का, इंग्लिश का, हर सब्जेक्ट का आपको इसी तरह से एक ही वीडियो में आपको पूरी इंग्लिश, मैथ सब कुछ अलग अलग वीडियो में आपको मिल जाएगी। जैसे यहाँ पर आपको हिंदी की कंप्लीट कोर्स मिल रही है, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो आप लोगों का जो पहला क्वेश्चन आता है वह गद्य साहित्य से आता है, जिसमें कि पाँच नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, पाँच प्रश्न पूछे जाते हैं और पाँच नंबर के होते हैं, ठीक है। तो वीडियो को स्किप बिल्कुल मत करिएगा, पूरा वीडियो चाहे आप डाउनलोड करके रख लो फिर आप देखिएगा, ठीक है, आराम आराम से, और चाहे आप एक ही साथ देखो वो आपके ऊपर है। जब आप डाउनलोड करके रखोगे तो थोड़ा थोड़ा करके देखोगे तो बेहतरीन रहेगा। चलिए आपको बताते हैं, सबसे पहले जो क्वेश्चन पूछा जाता है वह पूछा जाता है हिंदी गद्य साहित्य से, ठीक है। पाँच नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जो कि मैंने यहाँ पर कुछ प्रश्न इंपॉर्टेंट लिए हैं जिससे बाहर कुछ भी नहीं आने वाला है। जितने भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपके सब इसी में से पूछे जाएंगे, ठीक है। तो पांच क्वेश्चन का देख लीजिए, उसके बाद सभी सभी क्वेश्चन के मैं बारी बारी से पूरा ऐड करती जाऊंगी, ठीक। शुक्ल एवं शुक्लोत्तर युग, तो आप लोगों का जो गद्य का क्वेश्चन पूछा जाएगा वह शुक्ल और शुक्लोत्तर युग से पूछा जाएगा, ठीक है। मैंने यह अलग से पढ़ाया भी था आप लोगों को। तो शुक्ल और शुक्लोत्तर युग में तो पहला क्वेश्चन यहाँ पर आप देख सकते हो, शुक्ल एवं शुक्ल, यह जो है शुक्ल एवं शुक्लोत्तर युग है, जो कि गद्य साहित्य से पूछा जाता है। पांच क्वेश्चन पूछे जाते हैं, पांच नंबर आपको मिलेंगे। पहले पांच नंबर के जो गद्य साहित्य से क्वेश्चन बनते हैं उनको मैं आप लोगों को दे देती हूँ, उसके बाद आगे का जो क्वेश्चन बनता है उसको दूंगी। तो निम्नलिखित कथनों में से कोई एक कथन सही है उसे पहचान कर लिखिए। और यहाँ पर जो आपको क्वेश्चन मिल रहे हैं ये सारे इंपॉर्टेंट है और 2023 में 100% गारंटी के साथ मैं कहती हूँ कि सारे क्वेश्चन में से ही पूछे जाए। अगर आपका इतना तैयार हो जाता है तो पूरी गारंटी है मेरी कि आप 90 क्रॉस करोगे, ठीक है, आप 90 क्रॉस करोगे। तो 90 क्रॉस करने के लिए आपको ये सारी चीज़ें जो इसमें दी गई हैं वह सब आपको याद होनी चाहिए, चाहे जैसे भी आपको तैयार होना चाहिए, ठीक है। चाहे आप नोट्स बना के याद करो, जैसे भी हो आपका तैयार होना है। और आप देख सकते हो इतने सन में आया हुआ है, एक दो सन मैंने मिस्टेक से नहीं लिखा होगा, लेकिन ये सन में आया हुआ है, वो सब देखकर मैंने यहाँ पर क्वेश्चन लिया हुआ है। तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए हैं। मुंशी प्रेमचंद एक कवि के रूप में प्रसिद्ध हैं और रामवृक्ष बेनीपुरी सरस्वती पत्रिका के संपादक थे। तो इसमें आपको देखना है कि जो सही ऑप्शन हो, ठीक है। रामवृक्ष बेनीपुरी सरस्वती पत्रिका के संपादक थे तो बिल्कुल नहीं थे, महावीर प्रसाद द्विवेदी थे, ठीक है। चिंतामणि आचार्य रामचंद्र शुक्ल का nibandh संग्रह है, बिल्कुल सही है, ठीक है। आपको उस पर टिक कर देना है, जो आपको सही ऑप्शन मिल जाए उस पर टिक। यहाँ पर आपको ये सही ऑप्शन मिल जाता है, ऐसे ही आपको क्वेश्चन करने हैं। तो चलिए दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित कथनों में से कोई एक कथन सही सत्य है उसे पहचान कर लिखिए। इसी तरह के क्वेश्चन टेंथ को पूछे जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए चार ऑप्शन दिए गए हैं। जयशंकर प्रसाद आलोचक के रूप में प्रसिद्ध हैं, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी निबंधकार के रूप में प्रसिद्ध हैं, आचार्य रामचंद्र शुक्ल कवि के रूप में प्रसिद्ध हैं। तो आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जो हैं वह एक निबंधकार के रूप में प्रसिद्ध हैं, यह ऑप्शन सही है, ठीक है। आगे का देखेंगे। उसके बाद तीसरा क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, निम्न में से कोई एक कथन सही है उसे पहचान कर लिखिए। तो रामवृक्ष बेनीपुरी सरस्वती पत्रिका के संपादक हैं, बिल्कुल नहीं। डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी हिंदी के प्रथम आलोचक हैं और यह आपका ऑप्शन सही है, ठीक है। अगर आपको ऑप्शन मिल जाता है सही तो आप टिक कर दोगे, ठीक है। आगे का नहीं आपको देखना है, अगर आपको सही एकदम कंफर्म है कि हाँ ये चीज़ सही है, ठीक है। और कोई एक कथन सही है उसे पहचान कर लिखिए। अगला क्वेश्चन, तो गुलाब राय प्रसिद्ध कवि थे, डॉक्टर लक्ष्मी सागर वार्ष्णेय प्रसिद्ध नाटककार थे, बिल्कुल नहीं। डॉक्टर भगवत शरण उपाध्याय इतिहास एवं पुरातत्व के विद्वान थे, यह बात बिल्कुल सही है। डॉक्टर भगवत शरण उपाध्याय के जीवन परिचय में मैंने आप लोगों को बताया है कि यह पुरातत्व के विद्वान थे, ठीक है। और अगला क्वेश्चन, कोई एक कथन सत्य है उसे पहचान कर लिखिए, ठीक है। तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल एक महान कवि थे। जन्मेजय का नागयज्ञ बाबू गुलाब राय का प्रसिद्ध नाटक है, जी नहीं, यह जयशंकर प्रसाद का है, ठीक है। मुंशी प्रेमचंद एक प्रसिद्ध उपन्यासकार थे, ये बिल्कुल सही है, मुंशी प्रेमचंद एक प्रसिद्ध उपन्यासकार थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, तो डॉक्टर श्याम सुंदर दास प्रसिद्ध कवि थे, प्रेमचंद कहानीकार और उपन्यासकार के रूप में प्रसिद्ध हैं, तो जी हाँ, प्रेमचंद एक कहानीकार और उपन्यासकार के रूप में प्रसिद्ध थे, यह बात बिल्कुल सही है। और यहाँ पर देखिए कोई एक कथन सही है उसे पहचान कर लिखिए। कनुप्रिया धर्मवीर भारती का प्रसिद्ध उपन्यास है, हजारी प्रसाद द्विवेदी कवि एक कहानीकार हैं, बाबू गुलाब राय एक उपन्यासकार थे, प्रेमचंद एक कहानीकार एवं उपन्यासकार के रूप में प्रसिद्ध हैं। अभी आपने पढ़ा कि प्रेमचंद एक कहानीकार और उपन्यासकार के रूप में प्रसिद्ध हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, गुलाब राय द्वारा रचित आत्मकथा कौन सी है? तो गुलाब राय द्वारा रचित आत्मकथा जो है वह है मेरी असफलताएं, बाबू गुलाब राय के द्वारा रची गई है और आत्मकथा इसकी विधा है, ठीक है। अगला क्वेश्चन जो है, हरिभाऊ उपाध्याय द्वारा रचित nibandh कौन सा है? तो साहित्यवालोकन जो है यह हरिभाऊ उपाध्याय के द्वारा लिखा गया nibandh है, ठीक है।
सूरज का सातवां घोड़ा हिंदी साहित्य की कौन सी विधा है? यह बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सूरज का सातवां घोड़ा हिंदी साहित्य की कौन सी विधा है? तो यह जो है उपन्यास विधा है और धर्मवीर भारती के द्वारा लिखी गई है, ठीक है। मुंशी सदा सुखलाल द्वारा रचित विधा है, तो मुंशी सदा सुखलाल के द्वारा रचित विधा सुख सागर है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन जो है, ममता कौन सी विधा है? तो ममता कौन सी विधा है? ममता जो है वह कहानी है, ठीक है। और यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए हैं, लेकिन जो आपको सही रहेगा वही टिक करना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन जो है, आवारा मसीहा के रचनाकार कौन है? तो महादेवी वर्मा की जयशंकर प्रसाद, विष्णु प्रभाकर, आचार्य रामचंद्र शुक्ल। तो आपको विष्णु प्रभाकर पर टिक करना है, क्योंकि आवारा मसीहा के रचनाकार विष्णु प्रभाकर हैं। अथाह सागर कौन सी विधा है? तो अथाह सागर जो है वह कृति है, ठीक है, यानी कि कहानी। और अगला क्वेश्चन, एक घूंट किसकी रचना है? चौदहवां क्वेश्चन जो है, एक घूंट किसकी रचना है? एक घूंट जो है वह जयशंकर प्रसाद की रचना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन जो है, रेती के फूल कौन सी विधा है? रेती के फूल जो है वह nibandh विधा है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखेंगे तो आकाशदीप जो है वह जयशंकर प्रसाद की रचना है। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अब आप लोग ध्यान दीजिएगा, जितने हमारे गद्य साहित्य से क्वेश्चन थे, पंद्रह क्वेश्चन मैंने यहाँ पर आपको दिए, जिसमें से कि, जिसमें से कि आपके पाँच नंबर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जो आपका शुक्ल और शुक्लोत्तर युग से है, ठीक है। अब आगे हम हिंदी पद्य साहित्य को देखेंगे, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। तो अब हम गद्य साहित्य को पढ़ चुके हैं, उसमें से जितने भी क्वेश्चन आने थे वो हमने पढ़ लिए हैं। अब हम आ गए हैं हिंदी पद्य साहित्य के लिए, ठीक है। हिंदी पद्य साहित्य में हमें क्या क्या पढ़ना है? रीतिकाल और आधुनिक काल। तो रीतिकाल और आधुनिक काल से जुड़े जितने भी क्वेश्चन होंगे उनको हमको तैयार करना है, जो कि मैंने यहाँ पर सारे क्वेश्चन जो आपके 2023 board में आने वाले हैं सारे मैंने यहाँ पर दे दिए हैं, जिसको आप तैयार करो, चाहे आप नोटबुक में लिखो, चाहे आप अपने दिमाग में सेट करो, जैसे आपकी इच्छा हो वैसे करो, लेकिन आपको जितना यहाँ पर दिया जा रहा है बहुत ही शॉर्ट में मैंने देने का प्रयास किया है, बहुत मेहनत लगी है इसको पूरा प्रश्न छांटने में, ठीक है। हम लोगों ने पूरी टीम बैठाकर जो है इसका रिसर्च किया है, फिर जाकर ये सारे क्वेश्चन आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ। फिजिक्स, आप मैथ, इंग्लिश ये सब पढ़ने में जो है ज़्यादा बिजी रहते हैं, Hindi ki taiyari पूरी नहीं कर पाते हैं, हिंदी के लिए आपको टाइम भी नहीं मिलता है। तो कुछ ऐसा मैंने सोचा जिससे कि बच्चों को ज़्यादा दिक्कत ना हो और एक ही वीडियो में उनको ज़्यादा भटकना ना पड़े, एक ही वीडियो में उनकी हिंदी पूरी कंप्लीट हो जाए और उनके अच्छे मार्क भी आए, ठीक है। तो सभी लोग ध्यान से देखिएगा, रीतिकाल और आधुनिक काल हमारा पाँच नंबर का क्वेश्चन यहाँ पर भी बनेगा। तो पहला क्वेश्चन जो है, रीतिकाल की विशेषताएं कौन सी हैं? तो इसमें तीन ऑप-, चार ऑप्शन दिए गए हैं, जिनमें से कि आपका श्रृंगार रस की प्रधानता सही है, रीतिकाल की यह विशेषता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, रीतिकाल की मुख्य धारा कौन सी है? और सारे क्वेश्चनों के आप देखते चलो कि कौन-कौन से सन में यह आया हुआ है, ठीक है, कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो रीतिकाल की मुख्य धारा कौन सी है? इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं, रीतिबद्ध काव्य धारा, निर्गुण भक्ति धारा। तो ऑटोमेटिक आप समझ जाइए, मैंने रीतिकाल का जो है आधुनिक काल का और रीतिकाल का पढ़ाया भी है आप लोगों को, उसमें सारे बताए हुए हैं।
कि आप लोगों को कौन सा पढ़ना है कौन सा नहीं पढ़ना है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए रीतिबद्ध काव्यधारा सही ऑप्शन होगा। ये सभी आपके भक्ति काल में जाएंगे, जो कि आपको से, आपके सिलेबस में है नहीं, आपको सिर्फ रीतिकाल और आधुनिक काल पढ़ना है। उसके बाद तीसरा क्वेश्चन देखिए, रीतिकाल की मुख्य धारा कितनी है? तो रीतिकाल की मुख्य धारा तीन है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, रीतिकालीन परंपरा से संबंधित ग्रंथ कौन सा है? तो यहाँ पर आपका बिहारी सतसई जो है रीतिकाल का है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, रीतिबद्ध काव्यधारा के कवि हैं, रीतिबद्ध काव्यधारा के कवि कौन है? केशवदास, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, कितनी नावों में कितनी बार के कवि हैं? तो कितनी नावों में कितनी बार के कवि कौन हैं? जयशंकर प्रसाद हैं या फिर धर्मवीर भारती या फिर रामधारी सिंह दिनकर। तो यहाँ पर आपको अज्ञेय का लगाना है, ठीक है। अज्ञेय जो है कितनी नावों में कितनी बार लिखे हुए हैं और यह बहुत बार पूछा भी गया है। अगला क्वेश्चन है, आंसू की रचना किस कवि द्वारा की गई है? तो आंसू, आंसू की रचना जो है जयशंकर प्रसाद के द्वारा की गई है, ठीक है। सही ऑप्शन जयशंकर प्रसाद है। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी रचना भूषण की नहीं है? शिवा बावनी, शिवराज भूषण, छत्रसाल दशक, कवित्त रत्नाकर। तो यहाँ पर कवित्त रत्नाकर जो है वह भूषण जी की नहीं है और ये तीनों आपके वो भूषण जी की है, ठीक है। आपको यहाँ पर जितने क्वेश्चन मैंने दिए बस इतने ही आपको तैयार करने हैं आपको पद्य साहित्य के लिए, ठीक है। रीतिकाल और आधुनिक काल से जुड़े ये सारे क्वेश्चन हैं। अगला जो है, जो आपका रस से क्वेश्चन पूछा जाएगा वह रस से क्वेश्चन इसी तरह से पूछा जाएगा। यहाँ पर मैं आपको दिखा दूँ, इसी तरह से आपको दे दिया जाएगा। शोक विकल रोवहि सबरानी, रूप राशि बल तेज बखानी। जो पहले आप लोगों को रस और छंद अलंकार ये सारे परिभाषा ये सारी चीज़ें लिखनी होती थी वो अब नहीं है। अब आपको ऑप्शनली क्वेश्चन में बताना पड़ेगा कि कौन सा रस है, इसकी परिभाषा जो है उसी में आपको पूछा जाएगा, वो आपको बताना रहेगा एक ही वर्ड में, ठीक है, टिक करना रहेगा। शोक विकल रोवहि सबरानी, रूप राशि बल तेज बखानी में कौन सा रस है, ठीक है। तो यहाँ पर रोने का आपको भाव प्रकट हो रहा है, यानी कि यह कौन सा रस है? आप करुण रस, ठीक है, करुण। जहाँ पर रोने का उदासी का भाव प्रकट होता है, किसी के बिछड़ने का भाव प्रकट होता है, वहां पर करुण रस होता है, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पर करुण रस टिक करेंगे। अगला क्वेश्चन, रस के कितने अवयव या अंग होते हैं? तो रस के चार अवयव या अंग होते हैं, ठीक है। रस के कितने भेद हैं? तो रस के ग्यारह भेद हैं। अगला क्वेश्चन देखेंगे, हमारी कमेटी ने पूरा क्वेश्चन जितना आपका 2023 में आने वाला है सारे क्वेश्चन को जांच पड़ताल करके ये सारे क्वेश्चन बनाए गए हैं। तो इसको देखने के बाद आपको कुछ भी नहीं देखना है। class 10th के जितने भी स्टूडेंट हैं अपने दोस्तों को भी शेयर करिएगा। एक ही वीडियो में आपको पूरी हिंदी, न कोई आपको यूट्यूब पर दिया है ऐसा वीडियो और ना ही कोई देने वाला है।
उसके बाद यहाँ पर देखिए हास्य रस का स्थायी भाव क्या है, तो हास्य रस का स्थायी भाव हास है, ठीक है। करुण रस का स्थायी भाव क्या है, तो करुण रस का स्थायी भाव शोक है। यही चीजें पूछी जाएंगी, इससे बाहर आपका कुछ भी नहीं आने वाला है। अगला जो है, नाना वाहन नाना बेसा बिहसे स्यो समाज निज देखा, को मुखहीन विपुल मुख काहू बिनु पद कर को बहुपद बाहु। कौन सा रस है? तो यहाँ पर जो शिव जी बारात लेकर गए थे, उनके बारात में बहुत सारे मुख वाले लोग, बहुत सारे हाथ वाले लोग, बहुत सारे कान वाले लोग, सब अजब गजब लोग गए थे, जिन्हें देखकर हंसी भी आ रही थी, ठीक है, जिन्हें देखकर लोगों को हंसी आ रही थी। बताइए ये बारात है कि क्या है? तो इस तरह से यहाँ पर क्या हुआ, यह हास्य रस हुआ। उन लोगों को देखकर हास्य का भाव उत्पन्न हो रहा था, तो यहाँ पर हास्य रस होगा, ठीक। उसके बाद अगला क्वेश्चन जो है, अभी तो मुकुट बधा था माथ, हुए कल ही हल्दी के हाथ, खुले भी न थे बलाज के बोल, खिले थे चुंबन शून्य कपोल। तो यहाँ पर जो है आपका करुण रस होगा। क्यों? और एक मेन चीज़ मैं आप लोगों को बताना चाहूँगी, आप लोगों को कितना भी क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है, एक चीज़ याद रखिएगा, आपके सिलेबस में हास्य रस करुण रस है, तो ये ऑप्शन देकर आप ये मत समझिएगा कि पता नहीं रौद्र रस है या वीर रस है, ठीक है, आपको इसमें बिल्कुल वो नहीं होना है। आपका करुण रस हास्य रस है। क्लास टेंथ के बच्चे इतना ध्यान रखें, ठीक है, करुण रस हास्य रस, उससे बाहर कुछ नहीं आएगा। अगर यहाँ पर कुछ दिया हुआ है तो ये समझ जाइए कि ये हास्य रस होगा या फिर करुण रस होगा, ठीक है। आप ये सब ऑप्शन देखकर बिल्कुल ना घबराइएगा कि ये पता चला यहाँ से आ गया, तो ऐसा कुछ नहीं है, जो सिलेबस में दिया गया है बस वही से आएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, तो यहाँ पर अब अलंकार से जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं उनको देखेंगे। ऐसे ही मैं संधि और शब्द रूप धातु रूप सारे क्वेश्चन यहाँ पर ली हुई हैं। आगे आपको गद्यांश पद्यांश nibandh हर एक क्वेश्चन बताया जाएगा, ठीक है। बस आपको कंसिस्टेंसी से देखना है, ठीक है। उसके बाद देखिए अलंकार से जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे, उपमा के कितने अंग होते हैं? उपमा के चार अंग होते हैं, ठीक है। उपमा के कितने अंग होते हैं? चार अंग होते हैं, ठीक है। इस तरह से क्वेश्चन पूछा जाएगा। दूसरा क्वेश्चन, सोहत ऊढ़े पीतपट श्याम सलोने गात, मनहु नील मणि शैल पर आतप परयो प्रभात, कौन सा अलंकार है? मैंने आप लोग को पहचानने का भी ट्रिक बताया है एक वीडियो में कि कैसे आप लोग उपमा, रूपक, उत्प्रेक्षा सभी को पहचानेंगे, तो उस वीडियो को आप लोग जरूर देखिएगा। लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, वहां से जाकर आप उस वीडियो को देख लीजिएगा, ताकि आपको पहचानने में कोई भी अलंकार आप देखते ही पहचान जाओगे, ठीक है। ऐसी ट्रिक वहां पर मैंने बताई हुई है। अगला देखिए, तो यहाँ पर सोहत ओढ़े पीठ पट, यहाँ पर मनहु दिया हुआ है, आप देख सकते हो मनहु, जहाँ पर मन मनहु जनहु जनहु ये सब दिया हुआ रहेगा, वहाँ पर आपका उत्प्रेक्षा अलंकार होगा, ठीक है। तो उत्प्रेक्षा अलंकार पर टिक करेंगे। अगला क्वेश्चन जो है, चरण कमल बंदो हरिराई में कौन सा अलंकार है? तो चरण कमल बंदो हरिराई में रूपक अलंकार है, ठीक है। कौन सा अलंकार है? रूपक अलंकार है। कि मुख मयंक सम मंजु मनोहर, इस पंक्ति में कौन सा अलंकार है? तो इसमें जो है आपका रूपक अलंकार है, ठीक है।
अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखेंगे, प्रातः नभ था बहुत नीला शंख जैसे प्रयुक्त पंक्ति में कौन सा अलंकार है? तो यहाँ पर जो है आपका उपमा अलंकार होगा, ठीक है, उपमा अलंकार होगा। और यहाँ पर हमने जो है छंद से क्वेश्चन जो लिया हुआ है उसको देख लीजिए। छंद के कितने भेद होते हैं? तो छंद के जो हैं, छंद के चार भेद होते हैं, ठीक है, चार भेद होते हैं छंद के। अगला क्वेश्चन, जो सुमिरत सिद्धि होय गणनायक करिवर वदन के दोनों चरणों में कितनी मात्राएं होती हैं? ठीक है, तो दोनों चरणों में जो है चौबीस मात्राएं होती हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन, रोला के प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती हैं? तो रोला के प्रत्येक चरण में चौबीस मात्राएं होती हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, मूक होय वाचाल पंगु चढ़े गिरिवर गहन, जासु कृपा सो दयाल सकल कलिमल दहन, चरणों में कितनी मात्राएं हैं? तो यहाँ पर कितनी मात्राएं हैं? तो यहाँ पर चौबीस मात्राएं होंगी। अगला क्वेश्चन देखिए, सोरठा के दूसरे और चौथे चरण में कितनी मात्राएं होती हैं? तो सोरठा के दूसरे और चौथे चरण में तेरह तेरह मात्राएं होती हैं, ठीक है। और पहले और तीसरे चरण में ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती हैं। तो अगला क्वेश्चन चलिए देखते हैं, इस पर भी हमें एक नंबर मिलेगा, ठीक है। बस इतने ही क्वेश्चन में से पूछा जाएगा और कुछ बाहर से पूछा नहीं जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर आपको समास से लेना है, ठीक है। समास से भी मैंने पांच क्वेश्चन दिए हुए हैं जिसमें से कि आपका पूछा जाएगा, बस इससे बाहर आपका कुछ भी नहीं आने वाला है। तो पहला क्वेश्चन है, सप्त ऋषि में कौन सा समास है? ध्यान रखिएगा सिलेबस से ही आएगा, आपके सिलेबस में द्वंद्व और द्विगु है, ठीक है। ज़्यादातर द्विगु समास है, तो द्वंद्व द्विगु द्वंद्व द्विगु आप दोनों पर ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए सप्त ऋषि में कौन सा समास है? तो जो है जहाँ पर सप्त पंच, ठीक है, जहाँ पर समूह बनेगा वहाँ पर, यहाँ पर देखिए ऋषि, सप्त ऋषि यानी सात ऋषियों का समूह, ठीक है, तो वह आपका द्विगु समास हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, चर और अचर में कौन सा समास है? तो चर और अचर में जो है द्वंद्व समास है, ठीक है। जहाँ पर इस तरह के क्वेश्चन होंगे जैसे माता और पिता, स्त्री पुरुष, यह सब जो है द्वंद्व समास होंगे। और अब आप बता सकते हो कि जल थल में कौन सा समास है, आराम से बता सकते हो कि द्वंद्व समास है, ठीक है। त्रिभुवन में कौन सा समास है, बहुत ही आसानी के साथ बता सकते हो क्योंकि त्रि लगा हुआ है, त्रि का अर्थ तीन होता है, तीन भुवनों का समूह यहाँ पर, ठीक है, तो यह हो जाएगा द्विगु समास, ठीक है। अगला क्वेश्चन, पंचपात्र में कौन सा समास है? अब आशा करती हूँ कि आप लोग आसानी के साथ सारे क्वेश्चन के आंसर दे दोगे, ठीक है। जहाँ पर आपको गिनती मिलेगी वहाँ पर द्विगु समास हो जाएगा, जहाँ पर आपको माइनस मिलेगा, ठीक है, और करके बराबर का अनुभव होगा वहाँ पर द्वंद्व समास होगा। जैसे स्त्री पुरुष, भाई बहन, माता पिता, ये सब द्वंद्व समास है, ठीक है। तो पंचपात्र में कौन सा समास है? पंचपात्र में द्विगु समास है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, चतुष्पदी में कौन सा समास है? तो चतुष्पदी में द्विगु समास है। चतु यानी चार, चार पैरों वाला, ठीक है, चतुष्पदी में कौन सा समास है? तो द्विगु समास। अगला अगला क्वेश्चन हमारा उपसर्ग और प्रत्यय से है, ठीक है। आप समास से भी आपको एक नंबर मिलेगा, समास से क्वेश्चन पूछा जाएगा। उपसर्ग और प्रत्यय से भी क्वेश्चन पूछा जाएगा, एक नंबर मिलेगा, ठीक है।
और यहाँ पर आपको बस इतना ही जो आप देख रहे हो ऊपर में, बस इतना ही आपके सिलेबस में है। इतने का आप शब्द समझ लीजिए कि क्या क्या बनता है, बस आपको उतने में ही पूछा जाएगा कि इससे कौन सा शब्द बनता है, ठीक है। बस यहाँ पर मैं आपको दिखा देती हूँ जिस तरह के क्वेश्चन बनेंगे। परिक्रमा में कौन सा उपसर्ग है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो प्र मा क्र, तो उपसर्ग कौन सा है? उपसर्ग यानी जो पहले होता है, ठीक है, और प्रत्यय यानी जो पीछे होता है। तो यहाँ पर परि लगा हुआ है, ठीक है, परि, तो यह आपका सही ऑप्शन होगा, ठीक है, ग। अगला क्वेश्चन प्रत्यय से है, तो प्रत्यय में आई, त्व, ता, पन, वा, हट, वट, ठीक है, बस इतने से ही क्वेश्चन पूछा जाएगा जो कि आप तैयार कर लीजिएगा। यहाँ पर मैं एग्जाम्पल में दे देती हूँ आपको कि कौन कौन सा होगा, ठीक है। जैसे यहाँ बनावट में कौन सा प्रत्यय है, तो बनावट में कौन सा प्रत्यय है, तो बनावट में वट प्रत्यय है, ठीक है, पीछे का यही है। अगला जो है तत्सम से जो पूछा जाएगा आप लोगों का, पेड़, तरु, द्रुम आदि कहलाते हैं, तो ये क्या कहलाते हैं, पर्यायवाची कहलाते हैं, ठीक है। और पंछी का तत्सम रूप है खग, ठीक है, खग होगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन जैसा कि मैंने आपको बताया था कि संधि, शब्द रूप, धातु रूप, तो तीनों यहाँ पर आपको तीनों के क्वेश्चन मिलेंगे और सारे आपको सही करने हैं। तो प्रत्येकम में कौन सी संधि है, तो आपके सिलेबस में सिर्फ यण संधि है, ठीक है। तो कितना भी क्वेश्चन पूछा जाएगा लेकिन यण ही आएगा, ठीक है, याद रखिएगा आप लोग। आप लोगों को बस आपके ब्रेन को सही रखना है, ठीक है, ये ध्यान रखना है कितना भी हो जाए हमें अपने सिलेबस से बाहर नहीं जाना है, ठीक है, ठीक है। तो आप लोगों को कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है। प्रत्येक, तो जहाँ पर आधा शब्द आ जाएगा वहाँ पर यण संधि होगी। तो प्रत्येक में कौन सी संधि है, यण संधि, ठीक है। और मध्वरी का कौन संधि विग्रह होगा, तो मध्वरी का मधुधन अरि होगा, तो जहाँ पर आपको मधुधन अरि मिले वहाँ पर आप टिक कर दो, ठीक है। अगला क्वेश्चन जो है, मधु शब्द के चतुर्थी विभक्ति एक वचन का क्या रूप होगा, तो यहाँ पर आप विभक्ति जब याद रखे रहोगे, ठीक है, मैं आपको बता दूंगी कैसे याद करना है। और फिलहाल तो यहाँ पर ऑप्शनली क्वेश्चन दिए जा रहे हैं, उसको देखिए, ठीक है। तो मधुने, ठीक है, मधुने आपका चतुर्थी विभक्ति एक वचन होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, फलेषु किस विभक्ति व वचन का रूप होगा, तो फलेषु जो है वह सप्तमी विभक्ति बहुवचन का रूप है, ठीक है, इसको टिक करेंगे। अगला जो आएगा, पठ धातु लट लकार मध्यम पुरुष एक वचन का रूप होगा, तो कौन सा होगा, पठ का जो है पठती होगा, ठीक है, ये सही होगा। हसत शब्द हंस धातु के किस लकार का रूप है, ऐसे ही क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। और लट लकार, ठीक है, इस पर टिक करेंगे, लट लकार यानी वर्तमान काल का, ठीक है। तो हमारे जो ओ एम आर सीट पर आपको भरनी है बीस नंबर के क्वेश्चन, वो सारे कंप्लीट हो चुके हैं। अब हम लोग चलेंगे वर्णात्मक प्रश्न के ऊपर, ठीक है, जिसमें आपका गद्यांश, पद्यांश और संस्कृत गद्यांश, पद्यांश, nibandh और खंडकाव्य सारी चीज़ें होती हैं। तो चलिए उसको देखते हैं। यहाँ पर मैं आपको दे रही हूँ, ठीक है, ये महत्वपूर्ण श्लोक है, ठीक है, आपकी याद करने के लिए जो श्लोक आता है, ठीक है, आपको दिया जाता है ना कि एक श्लोक लिखिए, दो नंबर आपको उस पर मिलता है, ठीक है। तो वह श्लोक यहाँ पर सारे श्लोक हैं, इसमें से आप जो भी चाहो, ठीक है, जो चाहो वो तैयार करो। याद रखिएगा दो श्लोक, कम से कम आप तीन श्लोक जरूर याद रखिएगा, ठीक है, क्योंकि दो श्लोक आपका इसमें पूछा जाता है, एक श्लोक आपको एक्स्ट्रा बचेगा जो कि आपको श्लोक के क्वेश्चन में लिखना है, जो आपसे पूछा जाता है कि श्लोक लिखिए, ठीक है, तो उसको लिखिएगा। जब आप तीन ठो नहीं तैयार करोगे तो फिर आप फंसोगे, ठीक है, क्योंकि तीन बिना याद किए कुछ नहीं होगा। दो श्लोक पूछे ही जाएंगे इसमें आपका अनुवाद और संदर्भ करने के लिए, तो आपके पास एक ही श्लोक बचा रहेगा अगर आप तीन तैयार करते हो, तो इसलिए इंपॉर्टेंट है तीन तैयार करना। यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट श्लोक मैंने दिया हुआ है जो आपका संदर्भ और अनुवाद में भी काम आएगा और श्लोक याद करने में भी काम आएगा, ठीक है। तो इसी में से आप तीन ठो याद कर लीजिएगा और जो है उसी में से आप सन जो, जो इसका संदर्भ और अनुवाद यहाँ पर सारे दिए गए हैं, आप इसको तैयार कर लीजिएगा, इसी में से आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, उत्तरम यत समुद्र से हिमादेश्च दक्षिणम वर्ष तद भारतम नाम भारती यत्र संतति, ठीक है, यहाँ पर इसका दिया हुआ है। यह प्रस्तुत नाट्य खंड हमारी पाठ्यपुस्तक संस्कृत खंड में संकलित वीर वीरेण पूज्यते नामक पाठ से लिया गया है। जितने इंपॉर्टेंट है सारे मैंने लिए हैं। तो इसका अर्थ होता है जो समुद्र के उत्तर में और हिमालय के दक्षिण में स्थित है वह भारत नाम का देश है, जहाँ की संतान भारतीय है, ठीक है। उसके बाद देखिए, हतो वा प्राप्त स्वर्ग जित्वा वा भोक्ष में से महिम निरासी निर्नमो भूत्वा युध्यस्व विगत जवर, ठीक है। ये आप देख सकते हो कितना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो तीन आपको तैयार करना है, यहाँ पर सारे आप देख सकते हो। इसका अनुवाद है, यदि तुम मर गए तो स्वर्ग को प्राप्त करोगे और यदि जीत गए तो पृथ्वी के सुख का भोग करोगे, इसलिए इच्छा मोह संताप रहित होकर युद्ध करो। उसके बाद एक है अपदो दूरगामी च साक्षरो न च पंडितः अमुख अस्फटवक्ता च यो जानाति स पंडितः अस्या उत्तरम ब्रवीत भवान। यहाँ पर आप इसका संदर्भ देख सकते हो, तैयार कर लीजिएगा आप लोग, और इसका अर्थ भी यहाँ पर दिया गया है, उसको तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। बिना पैर वाला लेकिन दूर तक जाता है, अक्षर युक्त है लेकिन पंडित नहीं है, मुख नहीं है लेकिन तो स्पष्ट बोलने वाला है, जो इसे जानता है वह पंडित है। आपका, आप इसका उत्तर दीजिए, ठीक है। उसके बाद चलिए प्रबुद्धो ग्रामीण से आपका ये था, ब्रवीतु भवान प्रबुद्धो ग्रामीण से था। अगला जो है आपका भारतीय संस्कृति से था। अगला, अब इसका अर्थ देखिए, सभी सुखी हों, सभी निरोगी हों, सभी कल्याण देखें और कोई भी दुख का भागी ना हो, ठीक है। बहुत ज़्यादा मैंने नहीं लिया है, बस इंपॉर्टेंट जो है वही लिया हुआ है। माता गुरुतरा भूमि खात पितोच्चस्तरा था माता गुरुतरा भूमि, ये देखिए यहाँ से आपको यह भी तैयार कर लेना है, ये आपका जीवन सूत्राण से है, ठीक है, यह भी इम्पोर्टेंट है, आप देख सकते हो। और उसके बाद यहाँ पर इसका अर्थ दिया हुआ इसको तैयार कर लीजिएगा। उसके बाद ये छठवां है दाक्ष में पदम धर्म्यम, ठीक है, इसको देख सकते हैं, युधिष्ठिर कहते हैं कि धर्म का, और ये भी जीवन सूत्राण से है, ठीक है, जीवन सूत्राण में युधिष्ठिर ज्ञान की बातें बताते हैं, उनको आपको देखना है, ठीक है। धान्या नाम मुत्तमम किस्विदम धना नाम स्वात किमुत्तमम, ठीक है, इसको भी देखिए, यह भी इम्पोर्टेंट है। यहाँ पर अर्थ सहित दिया हुआ है, आप लोग तैयार कर सकते हो, ठीक है, पूरा अच्छे से अर्थ सहित तैयार कर लीजिएगा, इम्पोर्टेंट सभी है। उसके बाद देखिए अगला जो है किम नु हित्वा प्रियो भवति किन्नु हित्वा न सोचति किन्नु हित्वा अर्थन भवति किन्नु हित्वा सुखी भवति। तो यहाँ पर भी वही जीवन सूत्राण से ही यह भी लिया गया है, ठीक है। उसके बाद यह भी जीवन सूत्राण से है, मानम हित्वा प्रियो भवति क्रोधम हित्वा न सोचति कामम हित्वा अर्थवान भवति लोभम हित्वा न सुखी भवति, ठीक है। इसका अर्थ यहाँ पर है, आप देख सकते हो, तैयार कर लीजिएगा। यही आठ श्लोक जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, आठों श्लोक आप लोग अगर तैयार कर लेते हो संदर्भ के लिए, ठीक है, और तीन श्लोक आपको याद करना है श्लोक के लिए, ठीक है। तो चलिए आपको खंड काव्य बताते हैं। तो खंड काव्य को बताने से पहले मैं आप लोगों को इम्पोर्टेंट जो संस्कृत के क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो मैं आपको बता दूं। कुछ क्वेश्चन मैंने यहाँ पर लिया हुआ है जो बहुत महत्वपूर्ण है, 2023 में पक्का आएंगे, ठीक है। तो वाराणसी कस्या नदी कुले नद्याः कुले स्थिता, तो वाराणसी जो है गंगायाः कुले स्थिता, ये इंपॉर्टेंट है। वाराणसी कस्या भाषायां केंद्र स्थलम अस्ति, तो वाराणसी संस्कृत संस्कृतम भाषायाश्च केंद्र स्थलम अस्ति। और देख सकते हो आप कितने सन में आया हुआ है। तो ये जो यहाँ पर क्वेश्चन दिया हुआ है इससे बाहर आप कई साल के क्वेश्चन पेपर उठाकर देख लो, इससे बाहर आपका कोई क्वेश्चन पूछा ही नहीं जाता है, ठीक है। बस इसी के अंदर में सारे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। उसके बाद वाराणसी केषां संगम स्थली अस्ति, वाराणसी नगदी नगरी विविध धर्माणां संगम स्थली अस्ति। कुत्र मरणं मंगलम भवति, सबको पता है कि वाराणस्या मरणं मंगलम भवति, वाराणसी में मंगल मरना मंगलमय होता है, ठीक है। उसके बाद अलक्षेन्द्र कह आसीत्, अलक्षेन्द्र कौन था, तो अलक्षेन्द्र यवन राजा आसीत्। वीर केन पूज्यते, वीर वीरेण पूज्यते, ठीक है। बहुत ही सिंपल सिंपल से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, लेकिन आप लोगों को याद नहीं रहते हैं, आते नहीं रहते हैं। तो चंद्रशेखर कह आसीत्, चंद्रशेखर एक प्रसिद्ध क्रांतिकारी देशभक्ति आसीत्, ठीक है। भारतीय संस्कृति कीदृशी अस्ति, तो भारतीय संस्कृति सदा गतिशीला वर्तते, ठीक है, इस तरह से लिखना है। और कुछ क्वेश्चन और है उसको देख लीजिए, बस इतने ही क्वेश्चन आप लोग तैयार कर लीजिएगा, 2023 में फोड़ के आओगे, ठीक है। 100% की गारंटी लेती हूँ कि आप लोग इस वीडियो को पूरा देखिएगा और इसी तरह से बस इतना ही तैयारी करिएगा, आप फोड़ के नहीं आना तो बोलना।
उसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, आतुरस्य मित्रम किम अस्ति? तो भिषक आतुरस्य मित्रम अस्ति। भूमे गुरुतरा किम अस्ति? माता भूमे गुरुतरा अस्ति। अगला क्वेश्चन, वातात् शीघ्रतरम किम अस्ति? मनः वातात् शीघ्रतरम अस्ति। अगला क्वेश्चन, विश्वस्य अस्त्रष्टा कः? तो विश्वस्य अस्त्रष्टा ईश्वर अस्ति। दुर्मुखः कः अस्ति? दुर्मुखः एक चांडाल अस्ति, ठीक है, दुर्मुखः एक चांडाल अस्ति। अगला, कस्याः ताडितः चंद्रशेखरः पुनः पुनः किम् अवदत्? तो कस्या तडितः चंद्रशेखरः पुनः पुनः किम् अवदत्। अगला क्वेश्चन, ग्रामीणस्य प्रहेलिकायाः किम् उत्तरम् आसीत्? ग्रामीणस्य प्रहेलिकायाः उत्तरं पत्रम् इति आसीत्, ठीक है। उसके बाद देखिए अगला लास्ट क्वेश्चन है, ज्ञानम कुत्र संभवति? ज्ञानम सर्वत्र संभवति, ठीक है। जो है यहाँ पर आपके संस्कृत पद्यांश और संस्कृत के क्वेश्चन, संस्कृत के श्लोक सभी तैयार हो चुके हैं। अब आपका बचा हुआ है संस्कृत गद्यांश और nibandh और खंड काव्य, ठीक है। तो तीनों मैं आप लोगों को करा देती हूँ। चलिए आपका संस्कृत गद्यांश सबसे पहले देख लेते हैं, उसके बाद आगे देखेंगे, ठीक है। तो इसी तरह से पेपर में जो है आपको इसी तरह से क्वेश्चन दिया जाएगा। ये वाराणसी नहीं लिखा हुआ होगा, यहाँ पर मैंने वाराणसी लिख दिया है, लेकिन आपका वाराणसी सुविख्याता प्राचीन नगरी इयं विमल सलित तरंगाया गंगाया कुले स्थिता। अस्य घट्टानां वलयाकृति पंक्ति धवलाया चंद्रिका या बहुराजते अगणिताः पर्यटकाः सुदूरेभ्यः नित्यम् अत्र आयान्ति अस्या घट्टानां च शोभां विलोक्यम इमां बहु प्रशंसन्ति, ठीक है। ये क्वेश्चन आप देख सकते हो कितना इंपॉर्टेंट है। तो चलिए इसको कैसे लिखना है ये देख लीजिए आप लोग। सबसे पहले आपको, ठीक है, जैसा कि मैंने आपको बताया था उसमें वाराणसी, यहाँ पर वाराणसी सुविख्याता डैश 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 लास्ट लिखोगे, बहु प्रशंसन्ति, ठीक है। उसके बाद लिखना शुरू करोगे, संदर्भ डालोगे, संदर्भ में आपको लिखना है। इसके लिए आपको सात नंबर मिल रहे हैं, ठीक है, बहुत ज़्यादा नंबर है, मेहनत भी ज़्यादा नहीं है, ठीक है। प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक संस्कृत खंड में संकलित वाराणसी नामक पाठ से लिया गया है, ठीक है। इसको याद कर लो आप, ठीक है। कोई भी आपका आता है, जब आप इसको याद करोगे तो कोई भी आपका आता है गद्यांश तो आपको सिर्फ यहाँ चेंज करना है और ये आपका वही रहेगा, सिर्फ यहाँ आपको चेंज करना है, ठीक है। वाराणसी की जगह जो भी रहेगा, जीवन सत्राणी वीर वीरेण पूजते जो भी रहेगा उसको आपको यहाँ पर लगाना है और सारी चीज़ें ऐसी ही रहेंगी। उसके बाद अनुवाद देखिए, तो अनुवाद आपको इस तरीके से करना है, इसको आप लोग देख लीजिए और तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। अगला जो है यहाँ पर आप 2023 के लिए महत्वपूर्ण पद्यांश देख लीजिए। मैं यहाँ पर पद्यांश आपको पूरा करके दिखाऊंगी कैसे करना है, उसके बाद इंपॉर्टेंट पद्यांश सारे दे दूंगी जो कि आप तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। पूरे पद्यांश को तैयार करिएगा, ज़्यादा पद्यांश नहीं दिया है मैंने, जो इम्पोर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सौ परसेंट आने के चांस हैं, उन्हीं को मैंने दिया हुआ है यहाँ पर। तो चरण कमल बंदो हरिराई एक तो जाकी कृपा पंगु गिरि लघ अंधे को सब कुछ दर्शाई, बहिरो सुनो गूंग पुनि बोले, इसको आप कैसे लिखोगे, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो आपको इस तरीके से, ठीक है, सबसे पहले ऊपर में आपको कॉपी में प्रश्नोत्तर डाल देना है, ठीक है। प्रश्नोत्तर डालने के बाद आपको चरण कमल पहले लिख देना है, उसके बाद लास्ट में बंदो तिही पाई लिख देना है, ठीक है। उसके बाद डैश डैश करके रखना है, उसके बाद संदर्भ डालना है, उसके बाद प्रस्तुत पद हमारी पाठ्यपुस्तक के काव्य खंड के पद शीर्षक से उद्धृत है। और आप चाहो तो अगर आपको सही से लेखक का नाम, पाठ का नाम पता रहेगा तो आप ब्लैक पेन से उसको हाईलाइट कर दीजिएगा। इतना ध्यान रखिए आप लोग जो है रेड पेन का बिल्कुल प्रयोग न करें, ग्रीन पेन का प्रयोग ना करें, सिर्फ ब्लैक और ब्लू पेन का ही प्रयोग करें, ठीक है। उसके बाद देखिए के पद शीर्षक से उद्धृत है, यह सूरदास द्वारा रचित सूर सागर महाकाव्य से लिया गया है, ठीक है। इस तरह से संदर्भ लिख दीजिएगा। उसके बाद यहाँ देखिए प्रसंग लिख दीजिएगा, ठीक है, आपको पूरे नंबर मिलेंगे, ठीक है। प्रसंग में प्रस्तुत पद में सूरदास जी ने भगवान श्री कृष्ण की महिमा का वर्णन करते हुए उनके चरणों की वंदना की है। आगे यहाँ पर आप देख सकते हो उसका पूरा व्याख्या दिया हुआ है, ठीक है। आप लोग चाहे स्क्रीनशॉट लेके तैयार करो और पढ़ाया भी जा रहा है लगातार, उसको भी आप लोग देखिएगा। प्लेलिस्ट में वीडियो सेव है सारी, वहाँ से आप सारे क्वेश्चन देख सकते हो अगर आप लोगों को ऐसे समझ में नहीं आता है तब, ठीक है। वहाँ पर सभी चीज़ का प्लेलिस्ट सेव है, वहाँ से भी आप देख सकते हो। आगे चलिए आपको इंपॉर्टेंट सारे पद्यांश दिखा देती हूँ। व्याख्या के बाद भी आपको कुछ चीज़ें लिखनी होती हैं, यहाँ तक उसका व्याख्या हुआ। उसके बाद यहाँ पर देखिए काव्यगत सौंदर्य, अगर आप लिखोगे तो बहुत ही अच्छा लगेगा एग्जामिनर को, जो कॉपी चेक करता है वह उसको बहुत अच्छा लगेगा और आपको टोटल नंबर देगा। और यहाँ पर आप देख सकते हो इंपॉर्टेंट जो पद्यांश है, ठीक है, तो कुछ इंपॉर्टेंट पद्यांश है उनको देख लीजिए, उनको आप लोग तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। एक तो ये हो गया आपका, देख लीजिए ध्यान से, अविगत गति कछ कहत न आवे जो गूंगे मीठे फल को रस, ये आपका इसी से है, ठीक है, सूरदास के द्वारा ही लिखा गया है, सूरसागर से लिया गया है, ठीक है, पद से लिया गया है। उसके बाद इसको देख लीजिए, पद्यांश थ्री हो गया, ठीक है। किलकत कान घुटुरवन यावन मणिमय कनक नंद कयांगन पिंब बिंब पकड़िबे धावत कबहु निरखी हरियाप छाह कौ, यह भी जो है सूरसागर के द्वारा ही लिखा गया है, ठीक है, सूरदास द्वारा ही लिखा गया है, ठीक है। इसको भी लिखिए, याद कर लीजिएगा, तैयार कर लीजिएगा, इसको भी तैयार कर लीजिएगा। अगला जो है ऊधो मन न भय दस बीस एक हुत सो गए सामसंग कौ अवराध है इस इंद्री शिथल भई केशव बिन, इन सबको मैं आपको पूरा बताऊंगी अच्छे से, इसकी जो है व्याख्या कराऊंगी, आप लोग उस क्लास को जरूर लीजिएगा। इंपॉर्टेंट पद्यांश का जो क्लास मैं लूँगी उसमें यही सारे जो है पद्यांश लेकर आप लोगों को बताऊंगी, क्योंकि ये सारे इम्पॉर्टेंट हैं और इससे बाहर कुछ भी आने वाला नहीं, तो मैं आगे और कुछ नहीं बताऊंगी, ठीक है। इन्हीं को आपको अच्छे से तैयार कराऊंगी। और ऊधो मोहि ब्रज बिसरत नाही, ठीक है। अगला है ऊधो मोहि ब्रज बिसरत नाही, यह भी आपके सूरदास के द्वारा ही लिखा गया है। और यह ऊधो मोहि ब्रज बिसरत नाही, यह भी सूरदास के ही द्वारा लिखा गया है, सूरसागर और पद से ही है। और अगला पद्यांश देखिए, ये आपका वन पथ पर से लिया गया है, जिसको लिखने वाले तुलसीदास जी हैं, ठीक है। और आप देख सकते हो 2020, 18, 14, 12, आगे का पहले का नहीं लिखा हुआ है, ठीक है, इतने में भी पूछा गया है, ठीक है। 2022 में भी आया है, पेपर उठाकर देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है, वन पथ पर से। और वन पथ पर ही यह भी है, सुन सुंदर बैन सुधारस सान सयानी है जानकी जानी भली, तिरछी करी नयन दय से सैन तीन है समुझाए कछु मुस्काई चली, ठीक है। यह भी आपका 2022 में आया हुआ है, इसको भी आप उठाकर पेपर उठाकर देखिएगा, आपको समझ में आ जाएगा। और लगातार पेपर लगातार आपको model paper, previous year paper, सारे क्वेश्चन पेपर हल कराए जा रहे हैं, तो उस वीडियो को भी देखें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आप लोगों को हर एक वीडियो मिलती रहे, आप लोगों की हिंदी की कंप्लीट तैयारी हो और सभी सब्जेक्ट की इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिल जाएं। और आप लोग जब ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करोगे तो मैं आप लोगों के लिए विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, हर एक सब्जेक्ट का आपका इस तरह का एक ही वीडियो में सारे जो है सब्जेक्ट कंप्लीट करूंगी, ठीक है। तो उसको आप लोग, आप लोगों के ऊपर है, जितना ज़्यादा इसको ले जाओगे उतना ज़्यादा आपको हर सब्जेक्ट एक ही वीडियो में मिलेगा, ठीक है। तो अगला देखिए, मोर पखा सिर रखी ऊपर रखी हो, गुंज की माल गरे पहिरूंगी, ओढ़ पीताम्बर लय लकुटी, ये आपका कवि तरस खान से है, ठीक है। उसके बाद बिहारी सतसई, बिहारी सतसई ये आपका भक्ति से है, ठीक है। बिहारी सतसई ने लिखा हुआ है भक्ति से। मेरी भवबाधा हरो राधा नागर सोई, जातन की झाई परे श्याम हरिद्युति होई। अगला जो है आपका स्वदेश प्रेम से है, राम नरेश त्रिपाठी के द्वारा लिखा गया है। निर्भय स्वागत करो मृत्यु का, मृत्यु एक है विश्राम स्थल, जीव जहाँ से फिर चलता है धारण कर नव जीवन संबल, मृत्यु एक सत्या है जिसमें श्रम से कातर जीव नहाकर। इसको तैयार कर लीजिएगा। और सच्चा प्रेम वही है जिसकी तृप्त, यह भी आपका स्वदेश प्रेम से ही है और राम नरेश त्रिपाठी इसके लेखक हैं, ठीक है। तो इसको भी तैयार कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पर जीवन परिचय देख लीजिए, जो इम्पोर्टेंट जीवन परिचय है। जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया था कि सिर्फ आप लोग दो जीवन परिचय तैयार कर लो, आप लोगों को और कुछ भी नहीं करना है। दो आप लेखक का जीवन परिचय तैयार कर लो, दो कवि का जीवन परिचय तैयार कर लो। तो यहाँ पर मैं आपको दो कवियों का जीवन परिचय, दो लेखकों का जीवन परिचय दे रही हूँ, उसको अच्छे से देखो। और आप लोग चाहे नोट्स कॉपी में लिखो, जैसे भी आपसे याद हो सकता है याद कर लीजिए, जैसे भी हो, बस आपको ऐसा करना है कि आप board exam में ऐसा ही लिख कर आओ, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हो क्योंकि यह कितना इंपॉर्टेंट है, हर साल मेरे हिसाब से कोई भी ऐसा साल नहीं गया है जहाँ जब यह आया ना हो, ठीक है। तो इसको अच्छे से तैयार करो। सबसे पहले जीवन परिचय लिखना है। जयशंकर प्रसाद का जन्म काशी में सुंगरी साहू नाम से प्रचलित एक वैश्य परिवार में हुआ था। सन अठारह सौ नवासी में हुआ था। प्रसाद जी के पिता का नाम देवी प्रसाद था। इनके परिवार का मुख्य व्यापार तंबाकू था। प्रसाद जी का बाल्यकाल सुख में बीता, परंतु युवावस्था में इनके पिता का स्वर्गवास हो गया और चार वर्ष बाद माता का भी हो गया, जिसकी वजह से जो है इनकी शिक्षा दीक्षा जो है इनके बड़े भाई शंभू रत्न जी ने किया। इनका पालन पोषण शंभू रत्न जी ने किया और फारसी, संस्कृत, हिंदी, उर्दू तथा अंग्रेजी शिक्षा की प्राप्ति घरेलू स्तर पर ही इन्होंने की। वेद, पुराण, स्वाध्याय, साहित्य, दर्शन का ज्ञान इन्होंने पूर्ण प्राप्त कर लिया था, पूर्ण रूप से प्राप्त कर लिया था। प्रसाद जी में काव्य सृजन के गुण बचपन से थे। बड़े भाई की मृत्यु के कारण इनका जो व्यापार था वह ठप हो गया, जिससे इनका परिवार ऋणग्रस्त हो गया। ऋण चुकाने के लिए इन्होंने पैतृक संपत्ति भी बेच दी, यानी कि पिता की संपत्ति जो थी उसको कर्जा चुकाने के लिए बेच दिया। अनेक परिस्थितियों का सामना करते हुए ये पराजित नहीं हुए। इनका पूरा जीवन संघर्षों में बीता। क्षय रोग के शिकार हो गए, जिससे इनका जो है शरीर दुर्बल हो गया। काशी में सन उन्नीस सौ सैंतीस में इनका स्वर्गवास हो गया। अब देखिए, आपको कृति लिखनी है, ठीक है। कृति आपको सिर्फ एक पूछा जाता है ना, उनकी दो कृति, एक कृति, बस आपको जो फेमस कृति होती है उसको आपको लिखना है। जैसे यहाँ पर मैंने इनकी प्रमुख रचनाएं कामायनी और आंसू लिखा हुआ है, ठीक है, बस ऐसे ही लिखना, क्योंकि यह जो है ममता पाठ से लिया गया है और जयशंकर प्रसाद इसके लेखक हैं। तो आपको इस तरीके से लिखना है। रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए, ठीक है। आपको तीन क्वेश्चन जो पूछे जाते हैं, एक तो आपका लेखक और आपका पाठ का नाम पूछता है, संदर्भ जिसको कहा जाता है, तो संदर्भ आप इस तरह से लिखोगे। उसके बाद आपका पूछा जाता है रेखांकित अंश की व्याख्या, ठीक है। तो रेखांकित अंश की व्याख्या आपको इस तरीके से करना है, जहाँ से जहाँ तक आपको व्याख्या कहा रहेगा, जहाँ से अंडरलाइन खींची गई रहेगी उसको आपको करना है, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर देखोगे तीसरा क्वेश्चन, चूड़ामणि ने ममता के लिए जो शेरशाह से रिश्वत के लिए अगला क्वेश्चन जो पूछा गया रहेगा उसको करोगे, ठीक है। तीन क्वेश्चन पूछे जाएंगे और आपको छः नंबर दिए जाएंगे, ठीक है, इसके लिए। और अगर आप इस तरीके से सारे क्वेश्चन करते हो जैसे यहाँ पर किया हुआ है तो आपको पूरे नंबर मिलेंगे, एक भी नंबर आपका कटेगा नहीं, ठीक है। तो आइए डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का भी देख लेते हैं। तो यहाँ पर डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का आप देख सकते हो कितना इंपॉर्टेंट है यहाँ पर। तो जीवन परिचय आप लोग लिखोगे। उसके बाद प्रतिभा संपन्न साहित्यकार और सफल राजनीतिक डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का जन्म सन अठारह सौ चौरासी ईस्वी में बिहार राज्य के छपरा जिले के जीरादेई नामक स्थान पर हुआ था। इनके पिता का नाम महादेव सहाय था और इन्होंने कलकत्ता विश्वविद्यालय से एमए और एलएलबी लॉ कानून की डिग्री की परीक्षा पास की। ये परीक्षा में सदैव प्रथम की श्रेणी में रहे हैं और मुजफ्फरपुर में कुछ अध्यापन कार्य करने के बाद इन्होंने सन 1911 में 1920 तक, 1911 से 1920 तक कलकत्ता और पटना में वकालत का कार्य किया। ये गांधी जी के आदर्शों पर सिद्धांतों से बहुत आदर्शों और सिद्धांतों से बहुत प्रभावित थे। 1917 में इन्होंने चंपारण आंदोलन में भाग लिया और पूर्ण रूप से वकालत छोड़कर स्वतंत्रता संग्राम में लग गए। ये कई बार जेल गए, तीन बार ये भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में सभापति रहे। इनके जीवन का मूल मंत्र था सादा जीवन उच्च विचार। आपको इसी तरह से हाईलाइट करना है ब्लैक पेन से, ठीक है। इनकी ईमानदारी निष्पक्षता को देखकर इन्हें भारत का प्रथम राष्ट्रपति नियुक्ति किया गया और उन्नीस सौ बावन में जो है उन्नीस सौ से अठारह, उन्नीस सौ बासठ तक ये गद्दी पर आसीन रहे। उन्नीस सौ बासठ में इन्हें भारत रत्न की उपाधि से सुशोभित किया गया। आजीवन आजीवन राष्ट्र, आजीवन हिंदी राष्ट्र की सेवा करने वाले डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी का उन्नीस सौ तिरसठ में स्वर्गवास हो गया, ठीक है। इनकी कुछ रचनाएं हैं, यहाँ पर देख सकते हैं। शिक्षा और संस्कृति, भारतीय शिक्षा, इनकी सेवाओं के लिए इन्हें हिंदी में इनका नाम सदैव अमर रहेगा, ठीक है। इस तरीके से आपको पूरा इनका जीवन परिचय लिखना है, ठीक है। इस तरीके से लिखोगे पूरा नंबर आपको मिलेगा, ठीक है। तो दे दो लेखकों का जीवन परिचय मैंने आपको दी, दे दिया है। दो लेखकों का तैयार कर लीजिए, एक और दे देती हूँ आपको, अगर आपका मन हो तो तीन तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। पर आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जीवन परिचय मैं आपको दिखा रही हूँ, आप लोग तीन जीवन परिचय तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। तो जीवन परिचय आप देख सकते हो इनका। आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जन्म जो है सन अठारह सौ चौरासी में बस्ती जिले के अगोना नामक में हुआ था। इस तरह से आप देख सकते हो, आपको इसी तरीके से इनका जीवन परिचय लिख देना है, ठीक है। शिक्षा दीक्षा के बारे में लिख देना है। उसके बाद ये कहाँ कहाँ मिर्जापुर के पंडित केदारनाथ पाठक एवं प्रेमघन के संपर्क में आकर इन्होंने हिंदी, उर्दू, बंगला, संस्कृत आदि अंग्रेजी भाषाओं का गहन अध्ययन किया। आनंद कादम्बरी नामक पत्रिका में इनकी रचनाएं प्रकाशित होने लगी। वहाँ वे बाबू श्याम सुंदर दास के अवकाश के बाद इन्होंने अवकाश के बाद हिंदी विभाग के अध्यक्ष बना बन गए। हिंदी साहित्य शुक्ल जी प्रवेश निबंधकार तथा कवि के रूप में हुआ। नाटक में भी इन्हें रुचि थी। अंतिम पड़ाव में इन्होंने साहित्य को इन्हीं अंतिम पड़ाव में भी इन्होंने साहित्य को नहीं छोड़ा और ये इस महापुरुष का स्वर्गवास सन उन्नीस सौ इकतालीस में हो गया, ठीक है। इनकी जो है मुख्य रचना रसमीमांसा, हिंदी साहित्य का इतिहास, ठीक है। मुख्य रचना कौन कौन सी? रसमीमांसा, हिंदी साहित्य का इतिहास, ठीक है। तो यहाँ पर आपने रामचंद्र शुक्ल का भी जीवन परिचय देख लिया। अब हम कवियों का जीवन परिचय देखेंगे। यहाँ पर आप कवियों का जीवन परिचय देख लीजिए। सूरदास जी का जीवन परिचय, जीवन परिचय डालना है आपको। उसके बाद भक्तकालीन महाकवि सूरदास जी का जन्म रूनकता नामक ग्राम में हुआ था। उन्नीस सौ चौहत्तर में ईस्वी में रामदास के यहाँ हुआ था। पंडित रामदास सारस्वत ब्राह्मण थे। कुछ विद्वान इनका जन्म से ही मानते हैं। सूरदास जन्म से अंधे थे, ये नहीं, इस बारे में विद्वानों में मतभेद है। ये कंफर्म नहीं हुआ है कि सूरदास जी बाद में अंधे हुए हैं या फिर जन्म से ही अंधे थे। विद्वानों का कहना है कि बाल मनोवृत्तियों एवं चेष्टाओं का जैसा सूक्ष्म वर्णन सूरदास जी ने किया है वैसा मनोहर कोई जन्मांध व्यक्ति नहीं कर सकता है। इसलिए ऐसा प्रतीत होता है वे संभवतः बाद में अंधे हुए होंगे। वे हिंदी भक्त कवियों में शिरोमणि माने जाते हैं। सूरदास जी के गुरु वल्लभाचार्य जी थे। सूरदास जी की सच्ची भक्ति देखकर वल्लभाचार्य जी ने उन्हें श्रीनाथ मंदिर का कार्यभार सौंपा, तभी वह मंदिर उनका निवास स्थान बन गया। ये कृष्ण भक्ति के कवि थे, ठीक है। उसके बाद देखिए कृतियाँ, कृतियाँ इनके तीन ग्रंथ थे। मेन मेन मैंने आपको बताया जो मुख्य होता है उसको आपको लिखना है। सूर सागर, सूर सरावली, साहित्य लहरी, तीन इनके मुख्य ग्रंथ थे, ठीक है। इनकी भाषा शैली आपको लिखना है। सूरदास जी ने अपने पदों में ब्रज भाषा का प्रयोग किया है। इनकी शैली वर्णात्मक एवं गीतात्मक है।
साहित्य में इनका स्थान जो है श्री कृष्ण की बाल लीलाओं एवं प्रेम लीलाओं का वर्णन किया है। साहित्य में वात्सल्य वर्णन का कवि एकमात्र सूरदास जी को माना जाता है। वात्सल्य वर्णन का अर्थ समझते हैं आप लोग, वात्सल्य रस होता है, ठीक है। तो वात्सल्य रस कहाँ किस प्रेम में होता है? माता और पुत्र के प्रेम में, ठीक है, पिता और पुत्र के प्रेम में, ठीक है। जहाँ पर बेटे और माता का प्रेम होता है वहाँ पर वात्सल्य प्रेम होता है। तो यशोदा और श्री कृष्ण के प्रेम का वर्णन इन्होंने जैसा किया है वैसा कोई नहीं कर सकता है। तो एक यही कवि हैं जिन्होंने जिन्होंने वात्सल्य का वर्णन किया है। लोग दो कवियों का भी जीवन परिचय तैयार कर लीजिएगा। आगे चलिए आपको nibandh दिखाते हैं जो इम्पोर्टेंट है। तो एक nibandh तो आप ये तैयार कर लीजिएगा, योग शिक्षा और आवश्यकता और उपयोगिता पर, ठीक है। तो इसमें आपको शिक्षा पर भी पूछा जाए तो भी आप यही nibandh लिख सकते हो, और योग के बारे में पूछा जाए फिर भी आप यही nibandh लिख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो भूमिका कैसे डाला हुआ है किसी देश की प्रगति। सबसे पहले आप nibandh में हेडिंग पर विशेष ध्यान दीजिएगा, ठीक है। हेडिंग में आपको सबसे पहले रूपरेखा डालनी होती है जिसमें आपको सारी हेडिंग्स लिखनी होती है, ठीक है। उसके बाद भूमिका, भूमिका डालो या प्रस्तावना डालो, एक ही होता है, ठीक है। आपकी इच्छा है। भूमिका में आपको परिचय लिखना होता है कि योग का अर्थ क्या होता है, ठीक है। ये सारी चीज़ें लिखनी होती है, जैसा कि यहाँ पर लिखा हुआ है किसी भी देश की प्रगति के लिए वहाँ के नागरिकों को स्वस्थ रहना आवश्यक है। योग शब्द संस्कृत की यज धातु से बना है। इसका अर्थ होता है मिलना, जोड़ना, संयुक्त होना, बांधना, अनुभव को पाना तथा तल्लीन होना। सरल शब्दों में कहा जाए कि दो वस्तुओं का परस्पर मेल अथवा जोड़ना ही योग कहलाता है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, इस तरह से मैं दिखा देती हूँ, आप बस इतना तैयार कर लीजिएगा, इसी तरीके से आपको लिखना है, ठीक है। उसके बाद आपको महर्षि पतंजलि के अनुसार जो कहा गया है योगश्चित वृत्ति निरोध है, ये आप लिख सकते हो, ठीक है। इस तरीके से अगर लिखोगे तो पूरे के पूरे नौ नंबर आपको मिलेंगे, ठीक है। योग का इस टाइम पे बहुत प्रचलन है, तो योग का nibandh आपका पूछा ही जाएगा, ठीक है। योग पर, योग का शिक्षा में महत्व, यह भी आपको बताना है। तो यहाँ पर जो मैंने लिखा हुआ है बहुत ही छाट काट कर यहाँ पर लिया हुआ है, आप लोग तैयार कर लो। उसके बाद अगली हेडिंग है शिक्षा में योग की आवश्यकता। शिक्षा में योग की किस तरह से आवश्यकता है, यहाँ पर मैंने लिखा हुआ वर्तमान समय में छात्रों में पठन पाठन के प्रति उदासीनता देखी जा रही है, बच्चे पढ़ नहीं पा रहे हैं, ठीक है, जिसका मुख्य कारण उनका स्वस्थ रहना है, ठीक है। माना जाता है कि स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मस्तिष्क का निवास होता है। जब आपका शरीर स्वस्थ रहेगा तो आपका मस्तिष्क ऑटोमेटिक स्वस्थ रहेगा। तो योग से छात्रों के रोगों का निदान होगा, इसलिए विद्यालयों में योग शिक्षा की वृद्धि हुई है। योग से केवल छात्र के शरीर को ही नहीं बल्कि उनके दिमाग को भी बलशाली और जागरूक बनाया जा सकता है। योग शिक्षा के लाभ क्या क्या हैं, तो वह हमारे शरीर में मानसिक स्वास्थ्य के लिए लाभदायक है। यह हमारे मन और आत्मा के बीच संतुलन बनाए रखता है।
यह शरीर में जोड़ों और तनाव से भी छुटकारा दिलाता है। योग योग शिक्षा की उपयोगिता तभी सबके समझ में आएगी जब स्कूलों और कॉलेजों में विशिष्ट सब्जेक्ट के रूप में योग को रखा जाएगा, ठीक है, तभी सबके समझ में आएगा। छात्रों के मानसिक स्वास्थ्य को बढ़ाने के लिए साथ साथ उनकी एकाग्रता को भी बढ़ाना है, जिससे उनकी अध्ययन अध्यापन की क्रिया को सरल बनाई जा सके। उसके बाद देखिए योग शिक्षा की उपयोगिता, तो यहाँ पर योग शिक्षा की उपयोगिता दिया हुआ है, इसको आप नोट कर लो। लास्ट में हमारा होता है उपसंहार, ठीक है, उपसंहार यहाँ पर दिया हुआ है, उसको देख लो। इस तरीके से आपको हर एक nibandh, ठीक है, हर एक nibandh आपको इसी तरीके से लिखना है। मैं अगला इंपॉर्टेंट nibandh आपको दिखा देती हूँ, उस तरह से लिखिएगा, ठीक। तो एक nibandh आपको योग शिक्षा पर तैयार कर लेना है, दूसरा nibandh आपको प्रदूषण एक अभिशाप इस पर तैयार कर लेना है, ठीक है। और इस तरह से देख सकते हैं आप, भूमिका लिखना है, ठीक है। उसके बाद मध्य का जो हेडिंग्स होता है उसको लिखना है। हेडिंग्स बहुत इंपॉर्टेंट है, हेडिंग्स अच्छे से लिखिएगा। बीच में आप कुछ भी अगर अपने मन से भी ऐड करते हो, ऐसा नहीं कि गाना ऐड करो, सॉन्ग ऐड करो, ये सब नहीं है, ठीक है। आप योग से रिलेटेड जिस चीज़ के बारे में लिख रहे हो, जैसे यहाँ पर प्रदूषण के बारे में लिख रहे हो तो प्रदूषण को ऐड करना है, ठीक है। इस तरह से यहाँ पर देख सकते हो प्रदूषण का अर्थ है वायुमंडल या वातावरण का दूषित होना। पृथ्वी पर जीवित होना जीवों के लिए संतुलित वातावरण की आवश्यकता होती है, जिसमें हर तत्व निश्चित मात्रा में उपस्थित रहता है। यदि इनमें से किसी में भी जरा सा असंतुलन आ जाए तो वातावरण विषैला हो जाता है। उसके बाद यहाँ पर प्रदूषण के प्रकार और कारण लिखना है। प्रदूषण तीन प्रकार के होते हैं, ध्वनि प्रदूषण, जल प्रदूषण और वायु प्रदूषण, ठीक है। इस तरह से यहाँ पर लिखना है। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो कि प्रदूषण मुख्यतः नदियों, समुद्रों, जलाशयों में, उद्योगों, यानी कि जो जल से उत्पन्न होने वाले प्रदूषण है उनके लिए दिया गया है। उसके बाद जो वायु से प्रदूषित होते हैं उनके लिए दिया हुआ। दूषित जल के मिलने से होता है, वह दूषित जल के रस, जल में रसायनों की अधिकता कई गंभीर बीमारियों को जन्म देती है। वायु प्रदूषण उद्योगों की चिमनियों से निकलने वाली जहरीले धुएं, सड़कों पर चलने वाली वाहनों से निकलने वाले धुएं के कारण होता है। विकास की अंधी दौड़ के कारण वनों की बेरहमी से कटाई भी वायु प्रदूषण को बढ़ाने में सहायता कर रही है। ध्वनि प्रदूषण को जो है, ध्वनि प्रदूषण से वाहनों से निकलने वाले शोर, घरों तथा सार्वजनिक स्थलों पर बजने वाले टेप रिकॉर्डर आदि की आवाज़ों से होता है। ध्वनि प्रदूषण जो है वह इससे होता है, जो टेप रिकॉर्डर की आवाज़ें आती हैं, जो सार्वजनिक स्थलों पर बजने वाले बाजे होते हैं उनसे होता है। इसके कारण बहरेपन की समस्या ज़्यादा हो रही है, ठीक है। जो कान में सबकी प्रॉब्लम हो रही है ना, तो इसी की वजह से हो रही है। जो इस तरह से बहुत सारे डीजे और बाजे बजाए जा रहे हैं, इसी वजह से ध्वनि प्रदूषण की वजह से कान की बहुत सारी बीमारियां उत्पन्न हो रही हैं। उसके बाद nibandh में आपको प्रदूषण से होने वाली हानियां लिखना है, क्या क्या हानियां होती हैं यहाँ पर आप देख सकते हो। प्रदूषण की समस्या के लिए सबसे अधिक जिम्मेदार जनसंख्या वृद्धि है। इस जन वृद्धि के कारण ही ग्रामों, नगरों तथा महानगरों को विस्तार देने की आवश्यकता अनुभव हो रही है।
परिणाम स्वरूप जंगल काटकर वहां बस्तियां बसाई जा रही हैं। वृक्षों और वनस्पतियों की कमी के कारण प्रकृति की स्वाभाविक क्रिया में असंतुलन पैदा हो गया है। प्रकृति जो जीवनोपयोगी सामग्री जुटाती है उसकी उपेक्षा हो रही है। प्रकृति का स्वास्थ्य वातावरण दूषित हो गया है। यही पर्यावरण की सबसे बड़ी समस्या है। कारखानों के साथ ही वाहनों तथा मशीनों से उत्पन्न होने वाला शोर ध्वनि प्रदूषण को जन्म देता है, जिससे मानसिक तनाव और श्रवण दोष तथा कान के अन्य कई रोग उत्पन्न होते हैं। इस शोरगुल के कारण मनुष्य अनेक प्रकार की शारीरिक व मानसिक व्याधियों का शिकार बनता जा रहा है। अगली जो हेडिंग है प्रदूषण को रोकने के उपाय। तो प्रदूषण को रोकने के लिए हम क्या क्या कर सकते हैं, आप चाहो तो अपने तरफ से भी यहाँ पर ऐड कर सकते हो, ठीक है। क्योंकि देखिए nibandh दिया जाता है अपने विचार को प्रकट करने के लिए। जो टीचर्स होते हैं वो आपके विचार जानना चाहते हैं कि इस बारे में आपके विचार क्या हैं, ठीक है। nibandh ऐसा नहीं है कि आप बुक देखो उसको लिखो, ठीक है। तो आपको अपने विचार प्रकट करने होते हैं, तो आप अपनी तरफ से भी कुछ ऐड कर सकते हो इसमें। उसके बाद देखिए प्रदूषण को रोकने के उपाय, तो समय रहते ही हमें प्रदूषण से बचने के उपाय कर लेने चाहिए, जिससे आने वाली पीढ़ियों को इससे के खतरों से बचाया जा सके। इसके लिए जनसंख्या को नियंत्रित करना होगा, कारखानों के कचरे को नदियों में बहने से रोकना होगा, पेट्रोल में मिलाए जाने वाले शीशे की मात्रा कम करनी होगी, जो पेट्रोल में शीशे मिलाए जाते हैं उनकी मात्रा कम करनी होगी। वृक्षारोपण पर बे जोर देना होगा, वृक्षारोपण पर जोर देना होगा, जैसे कि हमारी सरकार आजकल कर रही है, वृक्षारोपण पर जोर दे रही है, लगातार वृक्ष लगवाए जा रहे हैं, सभी कार्य किए जा रहे हैं। उसके बाद उसी में कुछ यहाँ पर ऊर्जा के गैर पारस्परिक स्रोतों की खोज करनी पड़ेगी। अत्यधिक प्रदूषण फैलाने वाले कारखानों, वाहनों आदि पर प्रतिबंध लगाना पड़ेगा। यदि प्रकृति पर मनुष्य की निर्भरता तो समाप्त नहीं की जा सकती है, किंतु प्राकृतिक संसाधनों का उपयोग करते समय हमें इस बात का ध्यान रखना पड़ेगा कि इसका प्रतिकूल प्रभाव पर्यावरण पर ना पड़े। इसके लिए हमें उद्योगों की संख्या यहाँ से आप देख सकते हो, लगाने की संख्या में पेड़ों की लगान, पेड़ों को अनगिनत संख्या में पेड़ों को लगाने की आवश्यकता है, ठीक है। उसके बाद उपसंहार में आपको निष्कर्ष लिखना होता है, ठीक है। चाहे जो भी nibandh लिख रहे हो उसमें आपका जो है उपसंहार और प्रस्तावना, ठीक है, दो हेडिंग्स इंपॉर्टेंट है। स्टार्टिंग में आपको भूमिका या प्रस्तावना लिखना होता है, लास्ट में आपको उपसंहार लिखना होता है, ठीक है। उपसंहार आप निचोड़ बताओगे कि इसमें निष्कर्ष क्या निकला, आखिर इस चीज़ का पूरा निकालते हुए हमें इसका निष्कर्ष क्या मिला, ठीक है। तो जैसा कि यहाँ पर पर्यावरण प्रदूषण का निष्कर्ष लिखा हुआ मैंने, यद्यपि सरकारी स्तर पर पर्यावरण को सही रखने तथा प्रदूषण को रोकने के कई आय उपाय किए जा रहे हैं, लेकिन प्रदूषण तक नहीं रुक सकेगा। प्रदूषण लेकिन प्रदूषण तब तक नहीं रुक सकेगा जब तक यह जन जन का आंदोलन न बन जाए। वस्तुतः पर्यावरण प्रदूषण एक वैश्विक समस्या है जिससे निपटना वैश्विक स्तर पर ही संभव है, किंतु इसके लिए प्रयास स्थानीय स्तर पर भी किए जाने चाहिए। संतुलित एवं शुद्ध पर्यावरण के बिना मानव का जीवन कष्टमय हो जाएगा। हमारा अस्तित्व एवं जीवन गुणवत्ता एक स्वास्थ्य प्राकृतिक पर्यावरण पर निर्भर है। विकास हमारे लिए आवश्यक है और इसके लिए प्राकृतिक संसाधनों का दोहन आवश्यक है, किंतु ऐसा क्यों, किंतु ऐसा करते समय हमें इस बात का ध्यान रखना होगा कि इससे पर्यावरण को किसी प्रकार का नुकसान न हो। पृथ्वी के बढ़ते तापक्रम को नियंत्रित कर जलवायु परिवर्तन को कम करने के लिए देसी तकनीकों से बने उत्पादों का उत्पादन तथा उपयोग जरूरी है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने आपको nibandh भी बता दिया कि आपको कौन कौन सा nibandh है। अब आपको खंडकाव्य के बारे में बता दूं तो खंडकाव्य आपको ज़िले के अनुसार करना होता है। आपके ज़िले में जो भी खंडकाव्य कर चलता हो उस खंडकाव्य को आपको तैयार करना होगा। इसीलिए मैं यहाँ पर कोई भी खंडकाव्य नहीं दे रही हूँ कि खंडकाव्य आपके ज़िले में कौन सारे खंडकाव्य मैं एक ही वीडियो में दूँगी तो वीडियो बहुत ज़्यादा पाँच छः घंटे का चला जाएगा, ठीक है। तो खंडकाव्य आपको नहीं दे रही हूँ, लेकिन खंडकाव्य अलग अलग लोगों का अलग अलग वीडियो में मैं दूँगी। सारे खंडकाव्य आपको कराए जाएंगे, आप चाहे जिस जिला के हों उसको पता कर लीजिएगा, आप वो खंडकाव्य करिएगा। हिंदी की कंप्लीट कोर्स इसमें कर दिया है, ठीक है। अगर आप लोग इतना पढ़ लेते हो तो आप लोग 90 क्रॉस करोगे, ठीक है। ये मेरी फुल गारंटी है कि आप लोग 90 क्रॉस करोगे, लेकिन आपका इतना तैयार होना चाहिए, ठीक है। जितना यहाँ पर बताया गया है इतना आपका तैयार होना चाहिए। इतना अगर आप तैयार कर लेते हो तो सौ परसेंट की गारंटी है कि आप 90 क्रॉस करोगे। उसके लिए आपको अपनी राइटिंग पर भी थोड़ा सा फोकस करना होगा। राइटिंग पर फोकस कैसे करना है, आपको रेगुलर लिखना है, ठीक है। रेगुलर आप दो पेज चार पेज, अभी जो टाइम आया है वो चार पेज का है, ठीक है। एक पेज लिखने से अगर आप रेगुलर एक पेज लिखते हो उससे कुछ नहीं होगा। आप कम से कम चार पांच पेज रेगुलर लिखोगे, फिर आपकी जो राइटिंग होती है वह भी अच्छी बनेगी और आपकी जो स्पीड है वह भी तेज़ होगी। और आपके हाथ जो पहली बार आप लिखते हो तो आपके हाथों में वो फुटका जैसा पड़ जाता है, वो सारी चीज़ें नहीं होंगी, बल्कि आप आसानी के साथ हर एक आप दो तीन घंटे आराम से पेपर करोगे, ठीक है। कोई भी दिक्कत आपकी उंगलियों में और कलाइयों पर नहीं आएगी, ठीक है। तो और एक nibandh है इम्पोर्टेंट जिसको आप तैयार कर लेना, बेरोजगारी की समस्या, ठीक है। इसको भी आप तैयार कर लीजिएगा क्योंकि यह भी इम्पोर्टेंट है। आशा करती हूँ आप लोगों को वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा ताकि उनको भी एक ही वीडियो में हिंदी की कंप्लीट कोर्स मिल जाए। और अगर आपको सभी सब्जेक्ट के वीडियो चाहिए इस तरह से एक ही वीडियो में पूरा विज्ञान, एक ही वीडियो में पूरी इंग्लिश, तो आप लोगों को इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना होगा। अगर यह वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा जाएगा, ज़्यादा से ज़्यादा व्यूज आएंगे, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक आएगा, तो मैं आप लोगों को विज्ञान का, इंग्लिश का, मैथ का, सभी का एक ही वीडियो में कंप्लीट कोर्स कराऊंगी, ठीक है। तो इसके लिए आपको पंद्रह जनवरी तक का टाइम देती हूँ। अगर आप पंद्रह जनवरी तक इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देते हो और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक आ जाते हैं तो मैं आप लोगों को सोलह जनवरी को एक एक विषय का दो तीन दिन में कंप्लीट कर दूंगी, ठीक है। क्योंकि मेरे पास सारे सब्जेक्ट के जो हैं इस तरह से रखे हुए हैं कंप्लीट कोर्स, लेकिन आप लोगों को जब पसंद आए, आप लोग इससे संतुष्ट हों, जब मुझे यह समझ में आ जाए कि आप लोग वीडियो से कुछ सीख रहे हो, तो फिर मैं आप लोगों को उस तरह का वीडियो दूंगी। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।